Hello guys, welcome back to our YouTube channel. This is Sejal Mishra. So guys, मैं आज आप सभी को कबीर दास जी का जीवन परिचय एकदम अच्छे से बताऊंगी और उसके साथ उनकी कुछ रचनाओं का वर्णन भी बताऊंगी। तो बिना देरी के हम स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम उनके शुरुआती जीवन की बात करें तो कबीर के जन्म और मृत्यु के वर्षों में अस्पष्ट है, ठीक है। कबीर की अवधि के दौरान कुछ इतिहासकार इनका जन्म तेरह सौ अट्ठानवे मानते हैं, इससे चौदह सौ अड़तालीस का पक्ष लेते हैं, जबकि कुछ अन्य चौदह सौ चालीस से पंद्रह सौ अठारह का पक्ष लेते हैं।
ऐसा माना जाता है कि महान कवि संत कबीरदास का जन्म 1440 में पूर्णिमा पर ज्येष्ठ के महीने में हुआ था। इसी कारण संत कबीर दास जयंती या जन्मदिन की सालगिरह हर साल उनके अनुयायियों और प्रेमियों द्वारा मई या जून की पूर्णिमा के दिन उत्साह के साथ मनाई जाती है, ठीक है। और कवि वंदितियों उनके विवरण के असंगत उनके जन्म, परिवार और प्रारंभिक जीवन के बारे में मौजूद है। कबीर को व्यापक रूप से मुस्लिम बुनकर के परिवार में पला बढ़ा स्वीकारा जाता है, ठीक है। और नीरा, नीमा और नीमा नामक दो, नीरू और नीमा नामक दो जुल्हों ने इनका पालन पोषण भी किया था, ठीक है। और माना जाता है कि कबीर वाराणसी के भक्ति कवि संत स्वामी रामानंद का पहले शिष्य बन गए थे, जो भक्ति वैष्णववाद के लिए जाना जाता है, जिसमें अद्वैत दर्शन शास्त्र के प्रति सशक्त झुकाव है कि भगवान हर व्यक्ति के भीतर है, मतलब हर एक व्यक्ति के भीतर ईश्वर का वास है। यह व्यापक रूप से माना जाता है कि हिंदू संत कवि रामानंद स्पष्ट रूप से उन्हें अपना शिष्य के रूप में स्वीकार करने से इनकार कर दिया था, लेकिन कबीर ने अपने शिष्यवृत्ति को बहुत चालाकी से स्वीकार कर लिया। माना जाता है कि कबीर का परिवार वाराणसी के कबीर चौराहे के इलाके में रहते हैं, ठीक है। अगर आप लहरतारा पुल पे जाएंगे तो वहाँ लिखा है संत कबीर प्राकट्य स्थल, तो वहीं पे इनका जन्म हुआ था। और अगर हम लेखक के रूप में कबीर दास को ले तो कबीर पंथ एक विशाल धार्मिक समुदाय है जो कबीर को संत मैट संप्रदायों के उत्प्रेरक के रूप में पहचाना जाता है। कबीर पंथ के सदस्यों को कबीर पंथी के रूप में जाना जाता है, जिन्होंने पूरे उत्तर और मध्य भारत का विस्तार किया था, ठीक है। कबीर दास के कुछ महान लेख जैसे बीजाक, बीजाक के अंदर इनके साखी सबद रमैनी, ठीक है, तीनों आ जाएंगे। और उसके बाद कबीर ग्रंथावली, फिर अनुराग सागर, सखी ग्रंथ आदि हैं। वह बहुत आध्यात्मिक व्यक्ति थे और एक महान साधु बन गए।
थे।
उन्हें अपनी प्रभावशाली परंपरा और संस्कृति के कारण दुनिया भर में प्रसिद्धि मिली। कबीरदास के जैसे दोहे हैं बहुत ज़्यादा फेमस है और वो दोहे मतलब इतने अच्छे हैं और इतने मतलब शाश्वत सच है। जैसे कि कुछ दोहे मैं आपको बताऊं, दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोई, जो सुख में सुमिरन करे दुख काहे को होए। सही बात, अगर हम अपने सुख सुख में भगवान को याद करेंगे तो हमको भगवान दुख भला देगा ही क्यों। तो वही मतलब एकदम शाश्वत सच है उनका दोहा। और अगर हम उनकी शिक्षा की बात करें तो उन्होंने हमेशा उद्धार के साधन के रूप में अनुष्ठान और तपस्वी तरीकों पर विरोध किया। मतलब उन्हें अनुष्ठान वगैरह ये सब नहीं पसंद था, क्योंकि अनुष्ठान में क्या था, मूर्ति पूजा होती थी और मूर्ति पूजा के विरोध करते थे, क्योंकि जो पहले के टाइम वर्ण व्यवस्था थी उसमें मूर्ति पूजा में ब्राह्मण को सबसे ऊँचा स्थान और द, मतलब जो शूद्र थे उनको सबसे नीचे का स्थान दिया गया था। उनको मंदिर में जाने की मनाही होती थी, तो उसी की वजह से उनका विरोध करते थे। उनके अनुसार भलाई के साथ किसी दिल में पूरी दुनिया की समृद्धि शामिल है। दयालु व्यक्ति के पास क्षमा की ताकत है, उसके पास वास्तविक अस्तित्व और धर्म के साथ व्यक्ति आसानी से कभी खत्म नहीं हुआ, जीवन प्राप्त कर सका है। उसने कहा कि भगवान आपके दिल में है और हमेशा तुम्हारे साथ है। उन्होंने लोगों के भीतर की आँखें खोली और उन्हें मानवता, नैतिकता और आध्यात्मिक का वास्तविक पाठ सिखाया। ठीक है, इतने सारे हमारे कबीरदास जी महान व्यक्ति थे। उसके बाद वह अहिंसा के अनुयायी और उपासक थे, उन्हें हिंसा पसंद नहीं थी। उन्होंने अपने क्रांतिकारी प्रचार के माध्यम से लोगों को अपनी अवधि के दिमाग में बदल दिया था। कबीरदास की शिक्षा सार्वभौमिक और सभी के बराबर होती है होती है क्योंकि वह मुसलमानों, सिख, हिंदू और विभिन्न धर्मों के अन्य लोगों के बीच कभी अंतर नहीं किया करते थे। हिंदू ने बताया कि उनका पार्थिव शरीर जलाया जाएगा और मुस्लिम ने कहा कि दफनाया जाएगा। उनकी मृत्यु पे क्या होता है, हिंदू मुस्लिम विवाद हो जाता है।
तो उस विवाद में यही होता है कि मुस्लिम ने कहा कि दफनाया जाएगा इनका पार्थिव शरीर, और इसी जंग के बीच मतलब हिंदू जलाना चाहते हैं, मुस्लिम दफनाना चाहते हैं, और इसी जंग के बीच कबीर दास जी तो उनका पार्थिव शरीर फूलों में परिवर्तित हो गया, जिससे आधा आधा हिंदू तथा मुसलमानों ने वितरित कर लिया तथा इसी कारण मगहर में कबीरदास की समाधि और मज़ार दोनों है। ठीक है, हिंदू ने उनका मतलब जो फूल थे उसको जलाया था और मुस्लिम ने उसे दफनाया था। ठीक है, विवादी प्राचीन प्रथाओं को तोड़ने वाले कबीरदास के दोहे आज भी ज़िंदगी में उल्लास भर देते हैं। उनके दोहों में हमेशा उन्नति का मार्ग खोला तथा लोगों को सही राह दिखाई है। कबीरदास के दोहे जैसे बुरा जो देखन मैं चला बुरा न मिले कोई, जो दिल खोजा आप न मुझसे बुरा न कोई, पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ पंडित भया, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। तो guys please like my video and share my video, और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब my video. मैं ऐसे ही वीडियो हमेशा बनाती हूँ। Thanks for watching.